नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। रीवा नगर निगम से एक बड़ी खबर आ रही है। कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा 3000 वोटों से आगे हो गए हैं। प्रथम राउंड की काउंटिंग शुरू हुई, जिसके बाद अजय मिश्रा बाबा ने भाजपा के प्रत्याशी प्रबोध व्यास से 3000 की बढ़त बना ली है। आपको बताएं कि यह पूरा काउंटिंग का कार्य लगभग साढ़े नौ बजे से शुरू हुआ, जिसके बाद प्रथम राउंड के जो नतीजे आ रहे हैं उसमें एक बड़ी बढ़त कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा ने बनाई है। तब
आपको बता दें कि वार्ड क्रमांक सैंतीस से वार्ड क्रमांक सैंतीस से कांग्रेस प्रत्याशी लगभग 124 मतों से जीत की ओर हैं। पूरी अपडेट आना बाकी है, लेकिन वार्ड क्रमांक सैंतीस से कांग्रेस प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। अलग अलग जो आंकड़े आ रहे हैं रीवा के, उसमें भी ये देखा जा रहा है। पहले राउंड में जैसा आपने बताया 1609 मत पाकर कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा से प्रबोध व्यास पीछे चल रहे थे। पहले 1000 की लीड थी अजय मिश्रा बाबा की, फिर 2000, 3000 ये आंकड़ा पहुंच चुका है। यानी कि साफ है कि सीधे तौर पर रीवा नगर निगम में ये बड़ी लीड हासिल की है अब तक कांग्रेस ने। पहला चरण बीजेपी के लिए 1200 मतों से पीछे थे, उसके बाद ये लीड जिस तरह से बढ़ रही थी और अब अलग अलग वार्डों के भी रुझान हम आपको बताते जाएंगे, लेकिन फिलहाल जो अपडेट है, जिस तरह से ये रुझान शुरू हुए हैं, पहला राउंड अब दूसरे राउंड की ओर बढ़ रहे हैं और आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है।
और धीरे धीरे अब वार्डों के भी रुझान अब नतीजों की ओर बढ़ने लगे हैं। आपको बताएं कि वार्ड क्रमांक 20 से दीनानाथ वर्मा 180 वोटों से विजयी हुए हैं। वार्ड क्रमांक 20 रीवा नगर निगम की एक महत्वपूर्ण वार्ड माना जाता है और 180 वोटों से भाजपा के दीनानाथ वर्मा विजयी हुए हैं। वहीं आपको बताएं कि वार्ड क्रमांक 37 से एक महत्वपूर्ण बात, कांग्रेस प्रत्याशी लखन खंडेलवाल 124 मतों से विजयी हुए हैं।
लखन खंडेलवाल की वाइफ वहां से प्रत्याशी थी और ये जो आंकड़े आ रहे हैं ये स्पष्ट रूप से और थोड़ी देर में फिल्टर हो जाएंगे, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है वो ये कि जहां जहां पे ये आंकड़े आ रहे थे और ये हो रहा था कि किस तरह से पहला रुझान क्या है, अलग अलग जगह से जो चीजें निकल के आ रही हैं, उसमें रीवा जो महत्वपूर्ण सीट है, रीवा नगर निगम, जिसको लेकर दोनों ही राजनीतिक दल दावा कर रहे थे, कांग्रेस अपनी एकजुटता की बात कर रही थी और रुझान मिलने लगे हैं। रुझान स्पष्ट रूप से यह है कि कांग्रेस महापौर प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा आगे चल रहे हैं।
अमित जी, एक बात ये पूछना चाहूंगा क्योंकि एक 3000 की लीड एक बड़ी लीड कही जा सकती है, क्या ये आने वाले समय में, आने वाले राउंड में इसमें बदलाव देखने को मिलेगा?
देखिए, अभी स्पष्ट रूप से यह कह देना कि ये लीड किस तरह से, लेकिन जिस तरह से फर्स्ट सेकंड थर्ड तक ये चीजें बढ़ रही हैं, अगर ये लीड इसी तरह से बरकरार रखी जाती है तो कहीं ना कहीं ये साफ हो जाएगा कि लीड और बढ़ सकती है। अब कितना कवर कर पाएगी बीजेपी, यह बहुत महत्वपूर्ण है। इस वक्त बड़ी खबर वार्ड क्रमांक चार, रीवा नगर निगम का वार्ड क्रमांक चार, यहाँ से एक आंकड़ा अब तक आ चुका है और ये आंकड़ा ये कहता है वार्ड क्रमांक चार में कांग्रेस पार्टी लीड कर रही है। वार्ड क्रमांक चार,
अमित कोल अमित कोल वहाँ से प्रत्याशी थे कांग्रेस पार्टी के, और एक अच्छा कैंपेन वार्ड क्रमांक चार में देखा गया था। तमाम कांग्रेस के प्रत्याशी जब कमलनाथ का आगमन हुआ था वो भी वार्ड क्रमांक चार में रुके थे।
आपको रोकना चाहूँगा, वार्ड क्रमांक 20 का अपडेट हमारे पास आ चुका है। चार सौ बावन वोट कांग्रेस को मिले हैं, दो सौ उनसठ वोट पर भारतीय जनता पार्टी है। वार्ड क्रमांक 20, शुरू से यह बताया जा रहा था कि यहाँ पर कांग्रेस मजबूत रह सकती है। वार्ड क्रमांक 20 का भी आंकड़ा आपके बीच आ चुका है। वार्ड क्रमांक 20 में यह बड़ी बढ़त जो है कांग्रेस ने बना ली है, यानी जीत के करीब है। वार्ड क्रमांक 15 महत्वपूर्ण वार्ड, वार्ड क्रमांक 15 में पार्षद प्रत्याशी के पति के साथ जो मारपीट की घटना हुई थी, आंकड़ा आ चुका है। 226 वोट कांग्रेस पार्टी को अब तक मिले हैं, संतानवे पर भाजपा है और आम आदमी पार्टी पैंसठ वोटों पर है। वार्ड क्रमांक 5 में कांग्रेस 280, भाजपा 264, ये आंकड़ा अब तक है वार्ड क्रमांक 5 का। वार्ड क्रमांक 6 का भी आंकड़ा आ चुका है विवेक, 208 वोट कांग्रेस को मिले हैं, 211 वोट यहाँ पर भाजपा को मिले हैं।
हाँ जी।
वार्ड क्रमांक 7 का भी आंकड़ा आ चुका है, कांग्रेस 105, अब तक भाजपा 78। वार्ड क्रमांक 4 206 पर कांग्रेस है, एक पर भाजपा है। दीनानाथ वर्मा विक्ट्री साइन के साथ वहाँ पर देखे गए हैं, यानी चुनाव जीत चुके हैं 180 वोटों से। आपने ही बताया दीनानाथ वर्मा को लेकर और क्या अपडेट है?
दीनानाथ वर्मा एक, मैं कहूँगा कि वार्ड रीवा नगर निगम का एक महत्वपूर्ण वार्ड वार्ड क्रमांक 20 माना जाता था और सबकी नज़रें बनी हुई थी और दीनानाथ वर्मा विजयी हुए हैं। सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी का संगठन जिस तरह काम कर रहा था, हर वार्ड में, हर पूरे नगर पालिका में, हर जगह काम कर रहा था, वो कहीं ना कहीं नतीजों में परिवर्तित होते हुए दिख रहे हैं और एक बड़ी जीत दीनानाथ वर्मा की वार्ड क्रमांक 20 से। इसके अलावा कांग्रेस भी लगातार फाइट में बनी हुई है। तमाम वार्डों में, वार्ड क्रमांक चार में वार्ड अमित कोल लंबी लीड बना के आगे चल रहे हैं वार्ड क्रमांक चार में। इसके अलावा अन्य वार्डों की मैं जानना
वार्ड 20, वार्ड 15 सब जगह के थोड़े थोड़े रुझान मिलने शुरू हो गए हैं और आपको बता दें कि जिस तरह से ये रुझान आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के खेमे में ये खुशी की बात होगी, क्योंकि लंबे इंतजार के बाद इस तरह के परिणाम देखने को मिल सकते हैं। अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी और हम जो भी ताजा रुझान आप तक पहुंचेंगे, जो भी ताजा रुझान हम तक आ रहे हैं, जो फीड आ रही है, उसके हिसाब से आपको अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये देखा गया है कि रुझान थोड़ी देर बाद बदलने भी शुरू होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि रुझान, प्रारंभिक रुझान से सब कुछ निर्धारित नहीं हो पाता है। काउंटिंग चल रही है, वहां पर सब डटे हुए हैं। जैसे ही जो भी अपडेट आप तक वहां से हमें फीड मिलती जाएगी, जो हमारे रिपोर्टर्स वहां पे हैं जो फीड देते जाएंगे, उसके हिसाब से हम आपको बताते जाएंगे। विवेक, आप रीवा नगर निगम को लेकर कुछ कह रहे थे।
वार्ड क्रमांक के बाद हम अगर नगर निगम की बात करें तो ये कांग्रेस की एक बड़ी लीड कही जा सकती है जिस तरह प्रारंभिक रुझान आए। हालांकि अभी कुछ कहना इस जल्दबाजी होगी।
वार्ड क्रमांक तेईस, विवेक आपको रोकना चाहूंगा, वार्ड क्रमांक तेईस से कांग्रेस प्रत्याशी 502 वोट से आगे चल रहे हैं। परंपरागत सीट कही जा रही थी। वार्ड क्रमांक 23 ये वही क्षेत्र है जहां पर तमाम सियासी गलियारों के मजबूत चेहरे, पूर्व मंत्री राजेंद्र शुक्ला, सिद्धार्थ तिवारी, ये सब वहीं रहते हैं और वही अमहिया का वार्ड है वार्ड क्रमांक 23। वहां पर 502 वोट से कांग्रेस प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। मेरे हिसाब से ये निर्णायक बढ़त है और ये जीत की ओर पहुंच चुके हैं।
अमित जी, मैं ये जानना चाहूंगा क्योंकि हमारे दर्शक वार्ड क्रमांक पाँच को लेकर चाह रहे हैं कि वार्ड क्रमांक पाँच में किस तरह के नतीजे हैं।
अब तक जो रुझान है उसमें वार्ड क्रमांक पांच में कांटे की टक्कर देखी जा रही। थोड़ी देर बाद जब हमारे साथ ये अपडेट होगा कि वार्ड क्रमांक पांच में क्या स्थिति है तो हम आपको जरूर इसमें अवगत कराएंगे कि क्या एक्चुअल जो डेटा है वो क्या डेटा रहा। लेकिन फिलहाल जो अभी वहां से आंकड़े मिलते जा रहे हैं उन पर हम आपको बताते जा रहे हैं। वार्ड क्रमांक 21 निर्दलीय प्रत्याशी संजय खान 245 वोट से आगे चल रहे हैं। कुल मिलाकर रुझान धीरे धीरे कर साफ होने लगे हैं।
एक महत्वपूर्ण वार्ड माना जा सकता है वार्ड क्रमांक इक्कीस, सतीश सोनी वहां से भारतीय जनता।
बड़ी खबर 27, वार्ड क्रमांक 27 से गायत्री खंडेलवाल 124 वोट से ये जीत हासिल की है। लखनलाल खंडेलवाल कार्यकारी शहर अध्यक्ष की पत्नी गायत्री खंडेलवाल 124 वोटों से इन्होंने जीत हासिल कर दी है। वार्ड क्रमांक 23 502 वोटों से कांग्रेस निर्णायक बढ़त की ओर है।
और जिस तरह तमाम वार्डों की आ रही है कांटे की टक्कर पूरी नगर पालिका में देखी जा रही है भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच, क्योंकि कहीं ना कहीं एक संगठन जिस तरह भारतीय जनता पार्टी का काम किया और उस दूसरी तरफ कांग्रेस, पहली बार कांग्रेस जिस तरह पूरे शहर में नगर पालिका में में एकजुट नजर आई, कहीं ना कहीं इसका रुझान रुझानों में नतीजों में अब देखने को मिल रहा है। पूरी तरह लड़ाई कांटे की टक्कर देखी जा रही है तमाम वार्डों की। आपको अभी जिन्हें अभी बताया कि वार्ड क्रमांक, आपको बताएं वार्ड क्रमांक तेईस से कांग्रेस प्रत्याशी मोहम्मद अकरम 502 वोट से आगे चल रहे हैं। वार्ड क्रमांक तेईस रीवा नगर पालिका का वार्ड, मोहम्मद अकरम 502 वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं वार्ड क्रमांक सैंतीस में कांग्रेस प्रत्याशी की विजय हुई है। तमाम वार्डों के नतीजे धीरे धीरे अब रुझान नतीजों की ओर आगे बढ़ने लगे हैं। हम आपको अपडेट करा रहे हैं तमाम वार्डों के, आप भी कमेंट करके पूछ सकते हैं।
वार्ड क्रमांक 34 कांग्रेस 545, भाजपा 461, ये आंकड़ा है अब तक का। और सीधे तौर पर जो आंकड़े निकल के सामने आ रहे हैं उससे परिस्थितियां लगभग साफ होती जा रही हैं, क्योंकि लगातार सब यही इंतजार में थे कि कब आ, किस किस फेजेस में किस तरह की चीजें होंगी। एक महत्वपूर्ण खबर इस बीच कटनी की है। कटनी में शुरुआती रुझान में बीजेपी तीसरे स्थान पर है। बड़ी खबर है क्योंकि कटनी पूर्व मंत्री संजय पाठक का गढ़, तमाम परिस्थितियां, लेकिन तीसरे स्थान पर है। तो कुल मिलाकर इससे सीधे तौर पे प्रभावित होगा, क्या कुछ निकल के सामने आएगा ये आगे देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। लेकिन अभी ये खबर
कट, कटनी एक महत्वपूर्ण सीट मानी जा सकती है भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि वहां से प्रीति सूरी जो निर्दलीय उम्मीदवार हैं, एक अच्छी लड़ाई वहां पे देखी जा रही थी निर्दलीय के द्वारा, क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी से बगावत पर कर चुनाव लड़ रही थी। और जिस तरह नतीजे आ रहे हैं, जिस तरह प्रारंभिक रुझान देखे जा रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में कटनी के दृष्टिकोण से नहीं लग रहे हैं।
फिर से हम थोड़ी देर में आपके बीच होंगे तमाम अपडेट्स को लेकर, लेकिन फिलहाल कांग्रेस के लिए रीवा में खुशी की बात है क्योंकि जिस तरह से चुनाव रुझान अब तक हैं उससे वो आश्वस्त होंगे। और आगे क्या होता है डेटा, क्या परिणाम आते हैं, किस तरह से वेरिएशन दिखते हैं, काउंटिंग जारी है। हम आपके बीच थोड़े समय बाद फिर से तमाम अपडेट लेकर हाजिर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
डेढ़ हजार।